Hello friends, welcome to study exam. Friends, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पॉलिटी के मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इस सेट में जो जो डिफरेंट एग्जाम से क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको हम डिस्कस करेंगे और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये आपको एग्जाम में दो से चार नंबर पक्के दिलवा सकते हैं। तो या तो आप इनको नोटबुक में नोट करके रख सकते हैं या आप इनका स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हो तो गाइस प्लीज़ चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। So don't wasting any further time, we come to topic. Guys, first question है, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में विवाद के मामलों को किसके द्वारा हल किया जा सकता है? राइट आंसर होगा भारत का उच्चतम न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा ने अंतिम रूप से संविधान को कब पारित किया था? राइट आंसर होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कब की गई थी? सही आंसर होगा 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। और अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगने का अधिकार प्राप्त है? अनुच्छेद 143। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संसद को कौन सी शक्ति प्रदान करता है? सही उत्तर होगा संविधान संशोधन करने की शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा के आधार पर शामिल किया गया था? सही उत्तर होगा सरदार स्वर्ण सिंह समिति। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज तंत्र की सिफारिश किस समिति के द्वारा की गई थी? उत्तर होगा बलवंत राय मेहता समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तर होगा न्यायमूर्ति फजल अली। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति का पद कौन संभालता है? सही उत्तर होगा भारत का मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के तहत 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार माना गया है? तो सही उत्तर होगा अनुच्छेद 21 से। बार बार क्वेश्चन पूछा गया है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को सौंपता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है?
तो सही उत्तर होगा राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का अनुच्छेद 40 राज्य को किसका निर्देश देता है? सही उत्तर होगा ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन देता है? तो राइट आंसर होगा लोकसभा का अध्यक्ष किसी भी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन-कौन शामिल होते हैं? सही उत्तर होगा राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो एस सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो सही उत्तर होगा अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन किसके संबंधित है? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज से संबंधित है और ये पारित कब हुआ था? 1994 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर होगा संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो सही आंसर होगा 25 वर्ष। 25 वर्ष में लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु है और 30 वर्ष राज्यसभा के लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में अस्पृश्यता उन्मूलन से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? Guys most most important question है, अनुच्छेद 17। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के प्रथम निर्वाचन आयुक्त कौन थे? ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है guys, Sukumar Sen. Next question, भारतीय संविधान किस दिन से पूर्णतः लागू हुआ? सही उत्तर होगा 26 जनवरी 1950। लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? तो लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा के सदस्यों द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किस में निहित है? तो ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निहित है। संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो थे ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद का उच्च सदन क्या कहलाता है? तो राज्यसभा को भारतीय संसद का उच्च सदन कहते हैं और निचला सदन लोकसभा को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन के द्वारा हटाया दिया गया था? तो सही उत्तर होगा चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? तो सही उत्तर होगा राष्ट्रपति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों को मूल कर्तव्य शामिल है? सही उत्तर होगा अनुच्छेद 51 ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान को कुल कितने भागों में बांटा गया है? सही उत्तर होगा 22 भागों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? सही उत्तर होगा भारत का प्रधानमंत्री नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है। और नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 2015 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? तो सही उत्तर होगा उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र सौंपता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? सही उत्तर होगा राष्ट्रपति द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रथम आम चुनाव किस वर्ष किए गए थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, सो ये इसका सही उत्तर होगा उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषाई आधार पर गठित होने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, तो सही उत्तर होगा आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत देश में राष्ट्रीय आपात की घोषणा करता है? तो सही उत्तर होगा अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन में भारत में राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में शब्द समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता जोड़े गए थे? तो सही उत्तर होगा बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा। फ्रेंड्स, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? राइट आंसर होगा राष्ट्रपति द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा द्वारा भारत के राष्ट्रीय गान को कब स्वीकार किया गया था? बार बार पूछा गया क्वेश्चन है। सही उत्तर होगा चौबीस नवंबर, चौबीस जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? सही आंसर होगा 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो सही उत्तर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब हुआ था? राइट आंसर होगा गाइस 1950 में संविधान में प्रथम संशोधन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो सही उत्तर होगा अनुच्छेद 148 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वप्रथम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ 1959 को पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ कहाँ से शुरू किया गया था? तो सही उत्तर होगा नागौर, राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ईवीएम का पहली बार इस्तेमाल कब किया गया था? तो सही उत्तर होगा उन्नीस सौ बयासी में केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दल बदल से संबंधित कानून का उल्लेख किस अनुसूची में है? तो सही उत्तर होगा दसवीं अनुसूची में दल बदल से संबंधित कानून का उल्लेख है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारिया आयोग का संबंध किससे है? बार बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका सही उत्तर होगा केंद्र राज्यों से संबंधित है। Thanks for watching guys. अगर आपको इन क्वेश्चन से कुछ भी हेल्प मिली हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए, शेयर कीजिए। Please like, share and subscribe my channel for more update. Thank you.